आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे SLAB AND MIRROR COMBINED। अगर मैं किसी SLAB को और मिरर को कंबाइन कर दूं तो जो रिजल्टिंग रेज होती हैं उनसे किस तरह की इमेज बनती है वो हमें डिस्कस करना है, और ये डिस्कस करेंगे हम क्वेश्चन के थ्रू। ठीक है, सबसे पहले क्वेश्चन पे जाने से पहले, क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं कि SLAB से कैसे रिफ्रैक्शन होता है। मान लो अगर ये SLAB है, इसके सामने यहाँ पे कहीं मेरा ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो इससे रेज इस तरह निकलेंगी, पहला रिफ्रैक्शन होगा और इस तरह बाहर यहाँ पे दूसरी सरफेस पे पहुंचेगी रेज और दूसरा रिफ्रैक्शन होगा। तो रियल जो इमेज यहाँ पे ऑब्जर्वर को दिखेगी वो इमेज कहाँ पे दिखेगी, वो इमेज ये रेज यहाँ से आती हुई दिखाई देंगी इसको। तो एक्चुअल में जहाँ ऑब्जेक्ट रखा हुआ था वो ऑब्जेक्ट की इमेज थोड़ी सी शिफ्ट हो गई है। ठीक है, और किस डायरेक्शन में शिफ्ट हुई है, जिधर रेज जा रही है उसी डायरेक्शन में। ये शिफ्ट आता था अपने पास S is equals to T into one minus one upon mu. ठीक है, वन है अपना यहाँ पे एयर की सराउंडिंग, जो, अ, सराउंडिंग है, जो कि यहाँ पे जनरली एयर हम कंसीडर करते हैं, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और म्यू है ग्लास SLAB का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, टी है थिकनेस ऑफ the SLAB. इस तरह से रिफ्रैक्शन होता था ग्लास SLAB के थ्रू। अब अगर सोचो कि मैं यहाँ पे, यहाँ पे एक मिरर लगा दूं, ठीक है, ऐसे एक मिरर लगा दूं, प्लेन मिरर कंसीडर करते हैं कि हमने यहाँ पे क्या लगा दिया है, प्लेन मिरर लगा दिया है, तो ये प्लेन मिरर ऐसा हो जाएगा। अब अगर प्लेन मिरर ऐसा है तो क्या होगा कि यहाँ से जो शिफ्ट होकर रेज जाएंगी वो टकरा के वापस चली जाएंगी, यानी कि यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट रखा हुआ है ये देखो केस को समझते हैं। पहले हमारा क्या हुआ, अगर मैंने यहाँ पे मिरर रख दिया लेट से, तो ये ऑब्जेक्ट यहाँ था, यहाँ था, बिल्कुल यहाँ था, इसकी इमेज बनी यहाँ पे, किसके कारण, ये बनी SLAB के कारण। लेकिन SLAB के बाद मैंने मिरर भी लगा दिया तो SLAB से रिफ्रैक्शन होके इमेज यहाँ बन गई, I one मान लेता हूँ इसको। ठीक है, अब ये I one image mirror के लिए तो ऑब्जेक्ट का काम करेगी। क्यों करेगी, क्योंकि मिरर से पहले एक SLAB रखी हुई है और उस SLAB ने इस ऑब्जेक्ट को शिफ्ट कर दिया है। उस शिफ्ट के कारण ये जो ऑब्जेक्ट है ये मिरर को यहाँ पे दिखाई देगा। ठीक है, मिरर को यहाँ पे दिखाई देगा, तो मिरर के लिए ऑब्जेक्ट ही हो गया, तो मिरर इसकी इमेज अपने पीछे बना लेगा। बस सेम कॉन्सेप्ट हमें फॉलो करना है क्वेश्चन जो हम डिस्कस करने वाले हैं उसमें। ठीक है, कि an object is placed in front of a SLAB, एक ऑब्जेक्ट को हमने एक SLAB के आगे प्लेस कर दिया है और SLAB का म्यू दे रखा 1.5, थिकनेस दे रखे 6 सेंटीमीटर, डिस्टेंस दे रखे 28 सेंटीमीटर ऑब्जेक्ट की SLAB से। Other face of the slab is silvered and the final position of the image find करनी है। अब देखो एक जो एंड है SLAB का उसको हमने सिल्वर कर दिया, तो लेट से इस तरह का कुछ डायग्राम है, ठीक है, ये अपनी SLAB हो गई 6 सेंटीमीटर मोटी, ओके। अब इसका एक एंड को मैं अगर सिल्वर कर रहा हूँ तो एक एंड को मैं यहाँ से सिल्वर कर देता हूँ, ऐसे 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 ऐसे। तो क्या मैं मान सकता हूँ कि ये जो कॉम्बिनेशन है ये ऊपर वाले कॉम्बिनेशन का ही एनालॉगस है, इसका ही एनालॉगस है? क्यों? क्योंकि अगर मैं इस प्लेन मिरर को इस SLAB पे चिपका दूं, चिपका के देख लो आप, इसको प्लेन मिरर को SLAB पे चिपका दो एक एंड पे, तो ये नीचे वाला ही डायग्राम बन जाएगा। तो बस एग्जैक्टली इसी तरह हम इसको कंसीडर करके चलना है। अब ऑब्जेक्ट जो रखा हुआ है देखो वो रखा हुआ है 28 सेंटीमीटर पे, बिल्कुल 28 सेंटीमीटर पे SLAB से, तो यहाँ पे रखा हुआ है मान लेता हूँ, ये डिस्टेंस हमें पता है 28 सेंटीमीटर हो गई, ओके। अब क्या करेंगे, अब वही काम करना जो ऊपर किया है। SLAB से क्या होगा, इसको दो स्टेप में तोड़ लेते हैं। कैसे कि पहले तो होगा रिफ्रैक्शन फ्रॉम SLAB, ठीक है, रिफ्रैक्शन फ्रॉम SLAB, और रिफ्रैक्शन होगा जब SLAB से, तो SLAB क्या करेगी, SLAB इसको शिफ्ट कर देगी, ठीक है, और शिफ्ट कितना हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा T one minus one upon mu, इतना शिफ्ट हो जाएगा ये ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो थिकनेस जो है SLAB की वो 6 सेंटीमीटर हमें I think दी हुई है क्वेश्चन में, हाँ, और 1.5 दिया हुआ है हमें म्यू, तो यहाँ पे वैल्यूज पुट कर देते शिफ्ट की, ये आ गया भाई 6 centimetre into one minus one upon one point five, तो ये zero point five upon one point five, तो 2 सेंटीमीटर आ गया। यानी कि पॉजिटिव जब शिफ्ट आता है तो इसका मतलब शिफ्ट उस डायरेक्शन में हुआ जिस डायरेक्शन में रेज जा रही है, ठीक है। तो रेज कैसे गई होंगी भाई, रेज तो ऐसे गई होंगी, इस तरह से निकल के गई होंगी, ठीक है। तो शिफ्ट हो गया ऑब्जेक्ट 2 सेंटीमीटर, तो ऑब्जेक्ट कहाँ आ गया, 2 सेंटीमीटर शिफ्ट हो गया, यहाँ आ गया, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट है और ये इसकी इमेज बनी I one. कैसे बनी ये इमेज, ये इमेज बनी रिफ्रैक्शन जब हो गया है SLAB से, ठीक है। मैं इस असेंबली को ऐसे तोड़ के लिख रहा हूँ, इसको ऐसे तोड़ के लिख सकता हूँ जी, बिल्कुल लिख सकता हूँ। ऐसे मैं SLAB बना लूंगा और ऐसे मैं एक प्लेन मिरर बना लूंगा, ऐसे लिख सकता हूँ, ठीक है। और इस मिरर को मैं क्या कर देता हूँ, यहाँ से पॉलिश कर देता हूँ, ऐसे लिख सकते हैं हम इसको। तो मैंने पहले एक SLAB से क्या लिख लिया, इस पहले SLAB से लिख लिया मैंने यहाँ पे शिफ्ट, और शिफ्ट आया 2 सेंटीमीटर, तो इमेज बनी यहाँ पे। अब इस वाले मिरर के लिए, यानी कि यहाँ पे देखो तो इस वाले मिरर के लिए, अब SLAB को हटा दो, अब मिरर के लिए क्या हो गया, ये ऑब्जेक्ट मिरर के लिए देखो 6 सेंटीमीटर तो ये दूरी और अट्ठाईस में से दो हटा दे तो छब्बीस ये दूरी, ये ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर हो गई और ये छः सेंटीमीटर हो गई। तो मिरर के लिए तो ये ऑब्जेक्ट बत्तीस मीटर सेंटीमीटर दूरी पे है। मिरर के लिए, क्योंकि मिरर है अपना यहाँ पे, ये मिरर है, ठीक है, ये मिरर है, ये वाली साइड जो है वो पॉलिश्ड है, तो इसको मैं मिरर को येलो से दिखा रहा हूँ, ठीक है। मिरर के लिए ऑब्जेक्ट कितने पे आ गया अभी, क्योंकि SLAB से तो रिफ्रैक्शन हो चुका है, SLAB से रिफ्रैक्शन होने के बाद ऑब्जेक्ट हमारा इधर खिसक गया, खिसकने के बाद ऑब्जेक्ट की दूरी हो गई यहाँ से सरफेस से 26, तो इसका मतलब जो मिरर है उससे दूरी कितनी हो गई 32, क्योंकि मिरर लगा हुआ है 6 सेंटीमीटर पीछे SLAB से, ये पूरी SLAB है ना, इसकी पीछे वाली सरफेस को हमने पॉलिश किया है, तो मिरर की दूरी कितनी हो गई SLAB से 32। अब अगर मैं इसको ऐसे कंसीडर करूँ कि कोई मिरर लेता हूँ और उस मिरर से 32 सेंटीमीटर दूरी पे एक ऑब्जेक्ट रख देता हूँ, ये मिरर हो गया, इस मिरर से 32 सेंटीमीटर की दूरी पे आगे एक ऑब्जेक्ट रख देता हूँ, यहाँ एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक है, इसकी दूरी है 32 सेंटीमीटर, तो मिरर कहाँ बनाएगा इसकी इमेज, 32 सेंटीमीटर पीछे, यहीं बनाएगा, ठीक है, 32 सेंटीमीटर पीछे बनाएगा। ओके जी, अब ये बनी इमेज कहाँ से, ये मिरर से इमेज बनी। अब एक्चुअल में जो होगा वो क्या कंसिडरेशन हम करेंगे कि यहाँ से मान लो रे ऐसे गई, ऐसे मुड़ी, फिर ऐसे निकली, तो वो यहाँ से आती हुई दिखाई दी, ठीक है, फिर वो रेस कहाँ गई, मिरर पे गई, तो मिरर ने क्या किया, इसकी इमेज पीछे बनाई, फिर वो रेस अगेन आएँगी, आती हुई दिखाई देंगी, और फिर दोबारा यहाँ से क्या होगा, रिफ्रैक्शन होगा। अभी वर्चुअल ऑब्जेक्ट बन जाएगा हमारे पास में, जब ऑब्जेक्ट मिरर के पीछे चला जाएगा तो वर्चुअल ऑब्जेक्ट बन जाएगा, फिर वर्चुअल ऑब्जेक्ट की इमेज बनेगी, फिर दोबारा रिफ्रैक्शन होगा, दोबारा शिफ्ट होगा, और फिर फाइनल इमेज बनेगी, ठीक है। तो तीन चीजें हुई, पहले हुई रिफ्रैक्शन फ्रॉम SLAB, और दूसरी कंडीशन हुई हमारे पास में, दूसरा कंसिडरेशन किया हमने reflection from mirror, reflection from mirror, ये हुआ। अब मिरर ने इमेज बना दी भाई 32 सेंटीमीटर पीछे अपने से, खुद से 32 सेंटीमीटर पीछे। तो फिर से हम एक और डायग्राम बनाते हैं अपना SLAB का और मिरर का। तो ये अपनी SLAB हो गई, ठीक है, 6 सेंटीमीटर बड़ी, और ये अपना मिरर हो गया यहाँ पे, इसको मैंने पॉलिश कर दिया था तो ये मिरर बन गया था, ऐसा ही था डायग्राम। अब मिरर से 32 सेंटीमीटर पीछे, यानी कि ये मिरर है तो मिरर से 32 सेंटीमीटर पीछे क्या है, इमेज है, किसकी, ऑब्जेक्ट की। ओके जी, ये 6 सेंटीमीटर हो गया, ठीक है, और यहाँ पे हमारा इनिशियली ऑब्जेक्ट रखा हुआ था कहीं पे 28 सेंटीमीटर पे, ठीक है। अब अगेन यहाँ से जो रेज निकलेंगी वो यहाँ से क्या होंगी, शिफ्ट होंगी। रेज जो यहाँ से निकलेंगी इस ऑब्जेक्ट से वो इस SLAB के कारण शिफ्ट होंगी, तो SLAB के कारण जब रेज शिफ्ट होंगी तो शिफ्ट कितना आएगा इस बार, ऐसा आएगा T into one minus one upon mu, ठीक है। तो ये तो इमेज जो ऑब्जेक्ट है उसकी दूरी से बिल्कुल मुक्त है, इंडिपेंडेंट फॉर्मूला है। तो ये तो पहले भी दो सेंटीमीटर आया था, अभी भी दो सेंटीमीटर आएगा। और शिफ्ट पॉजिटिव है तो इसका मतलब कहाँ, रेस की डायरेक्शन में, तो इससे रेस कुछ इस तरह निकलेंगी तो शिफ्ट इधर की डायरेक्शन में होगा दो सेंटीमीटर। तो एक्चुअल में मिरर से इमेज की जो फाइनल दूरी होगी, देखो अब ये ऑब्जेक्ट फाइनल जो इमेज बनेगी वो यहाँ बन जाएगी दो सेंटीमीटर दूर, ठीक है। तो मिरर से इसकी दूरी कितनी होगी, तीस सेंटीमीटर, तीस सेंटीमीटर होगी ना, क्योंकि टोटल बत्तीस थी, दो सेंटीमीटर इसको किसने शिफ्ट कर दिया, फिर से SLAB ने शिफ्ट कर दिया, तो यहाँ पे बन गई इमेज तीस सेंटीमीटर पे। तो फाइनल इमेज जो बनी वो कहाँ बनी, फाइनल इमेज बनी अपने पास में thirty centimetre behind mirror, clear, mirror के पीछे तीस सेंटीमीटर पे बन गई इमेज। तो जब भी आपको ऐसा केस दिया जाए जिसमें क्या करना है हमें, SLAB से और मिरर से combined रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन करना है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि भाई कैसे कैसे यहाँ पे काम होगा। सबसे पहले रेस जाएँगी, SLAB से शिफ्ट होंगी, तो वो शिफ्ट निकालना है, ठीक है। प्रोसीजर लिख देता हूँ पूरा, चलो, ताकि आपको क्लियर रहे पूरी थ्योरी के। सबसे पहले क्या करना है, इस प्रोसीजर को समझने के लिए आप ऐसे समझो कि find shift from slab. Slab से जैसे ही आपने शिफ्ट फाइंड किया, उसके बाद क्या करेंगे हम, अब जो शिफ्ट के बाद इमेज आई है, ठीक है, यानी कि I one बोल रहा हूं उसको, I one क्या है, image formed by slab, slab से जो इमेज फॉर्म हुई है वो है आफ्टर शिफ्ट, ठीक है, ये हो गई। I one जो है now acts as an object for mirror. अब हमने यहाँ पे कंसीडर किया कि भाई यहाँ पे तो प्लेन मिरर था, अगर मुझे कर्व्ड मिरर या मैं बोलूँ स्फेरिकल मिरर, जैसा कि कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर होते हैं वो होते, तो भी मेरे लिए कोई दिक्कत नहीं थी। मैं तो पहले क्या करता, प्रोसीजर फॉलो करना है भाई, पहले शिफ्ट फाइंड कर देता, उसके बाद क्या करता, उसके बाद इमेज निकाल देता, I one shift निकाल के पहले शिफ्ट फाइंड करता, शिफ्ट फाइंड करके वो इमेज आ गई। पहली इमेज जो आई वो क्या हो गई, ऑब्जेक्ट बन गई मिरर के लिए। तो now we find image formed by mirror, image formed by mirror, mirror से जो इमेज बनेगी उसको फाइंड करेंगे, शिफ्ट से जो इमेज बनेगी वो ऑब्जेक्ट हो गई मिरर के लिए, और मिरर से जो इमेज बनेगी अब वो अगेन SLAB के लिए ऑब्जेक्ट हो जाएगी, ठीक है। इसको मैं आई टू बोल देता हूँ, जो इमेज बनेगी मिरर से, ठीक है। अब क्या हो गया, इमेज बन गई मिरर से। अब तीसरा क्या काम आएगा, तीसरा काम होगा now I two is, जो कि मिरर से इमेज बनी है, an object, object for SLAB. अब SLAB के लिए ऑब्जेक्ट हो गया, तो find the shift again, find shift again, ठीक है। तो अब जो इमेज बनेगी, now image formed I three is final image, ठीक है। यही हमने किया यहाँ पे। क्या किया हमने, पहले इमेज हमने पहले निकाला शिफ्ट। देखो क्या किया है क्वेश्चन में, पहले हमने निकाला शिफ्ट, शिफ्ट निकाला भाई, शिफ्ट आया हमारे पास में दो सेंटीमीटर, इसका मतलब ऑब्जेक्ट दो सेंटीमीटर इधर खिसक गया। अब ये जो इमेज आई है I one, ये मिरर के लिए क्या हो गई, ऑब्जेक्ट, तो मिरर से निकाला हमने फिर इसका इमेज, तो इमेज आया यहाँ पे आई टू, बत्तीस सेंटीमीटर पे पहुंच तो था मिरर से ये ऑब्जेक्ट, तो पीछे आ गई इमेज बत्तीस सेंटीमीटर दूरी पे, तो आई टू आ गया। अब आई टू क्या हो गया, SLAB के लिए अगेन एक ऑब्जेक्ट बन गया, SLAB के लिए ऑब्जेक्ट बन गया आई टू, तो फिर से शिफ्ट निकाला, फिर से शिफ्ट निकाला तो फिर से दो सेंटीमीटर आया, तो हमारी मिरर से दूरी आ गई तीस सेंटीमीटर, ठीक है। क्लियर है बिल्कुल सेम, बस यही हर बार आपको फॉलो करना है, चाहे स्फेरिकल मिरर हो चाहे प्लेन। सबसे पहले शिफ्ट निकालो SLAB से, वो जो इमेज आएगी SLAB से शिफ्ट के बाद वो ऑब्जेक्ट का काम करेगी मिरर के लिए, फिर मिरर के लिए इमेज निकालो उस ऑब्जेक्ट की, फिर जो मिरर से इमेज बनी है वो ऑब्जेक्ट बन जाएगी SLAB के लिए, फिर क्या करना है, SLAB से शिफ्ट निकालो अगेन, और जो शिफ्ट आएगा वो हो गया आपकी फाइनल इमेज।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।